नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Kirtiman future classes में। आज हम सीखेंगे कि त्रिकोणमिति अनुपात के मानों को हम याद कैसे रखें। आप बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं, केवल आपको साइन का मान पता होना चाहिए, बाकी आप सभी मानों को अपने आप निकाल सकते हैं, याद कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। चलिए फिर सीखते हैं, आप बिल्कुल आसानी से सीख जाएंगे। जैसे साइन जीरो अंश का मान जीरो होता है, sin 30 ansh ka maan एक बटे दो, साइन पैंतालीस अंश का मान एक बटे रूट टू, साइन साठ अंश का मान under root three by two, sine नब्बे अंश का मान एक होता है। बस आप साइन को याद रखेंगे, बाकी पांचों का मान आप बिल्कुल आसानी से सोचकर तुरंत बता देंगे, बिल्कुल आसानी से। तो देखिए साइन जीरो अंश का मान जीरो, sin 30 ansh ka maan एक बटे दो, साइन पैंतालीस अंश का मान one by root two, sine साठ अंश का मान root three by two, sine नब्बे अंश का मान एक होता है। तो आप करिएगा कुछ नहीं, बस आप इसी साइन के मान को उल्टा करके कास में रख दीजिए। इसी साइन के मान को, जो साइन का मान जीरो एक बटे दो under root one by under root two under root three by two one, इसी के मान को उल्टा करके कास में रख दीजिए, यानी वन हो जाएगा, under root three by two हो जाएगा, वन बाई रूट टू हो जाएगा, वन बाई टू और जीरो हो जाएगा। यहाँ तक आप समझ गए हो। केवल आप साइन का मान किसी भी प्रकार से याद रखें। साइन जीरो अंश का मान जीरो, sin 30 ansh ka maan one by root two, sine पैंतालीस अंश का मान one by root two, sine साठ अंश का मान under root three by two, sine नब्बे अंश का मान एक। बस आप साइन का याद रखेंगे, बाकी साइन का ही उल्टा कास कर देंगे, यानी साइन के मानों को नब्बे से हम शुरू करते हुए नब्बे को हम जीरो मानकर इसी प्रकार करेंगे तो बिल्कुल आसानी से, यानी हम इसी मान को साइन के मान को ही हम उल्टा करके कास के मान में रख देंगे तो एक कास का मान निकल आएगा। आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे। आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा, tan tan theta is equal to होता है sine theta upon cos theta. आपने पढ़ा है, बिल्कुल पढ़ा है आपने। Sine theta is equal to sorry tan theta is equal to sine theta upon cos theta होता है। तो यहाँ से आप मान निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, अगर हमको tan थीटा का मान निकालना है तो tan theta is equal to sine theta upon cos theta. अगर हमको tan जीरो अंश का मान निकालना है तो साइन जीरो अंश अपान कॉस जीरो अंश में भाग दे देना है, तो साइन जीरो अंश का मान जीरो अपान कॉस जीरो अंश का मान एक इज इक्वल टू जीरो में एक का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो। तो यहाँ से जीरो आ जाएगा। इसी प्रकार इसमें तीस में साइन तीस में कास तीस का भाग देंगे तो ये दो से दो कैंसिल हो जाएगा, वन बाई रूट थ्री हो गया। इसी प्रकार रूट टू से रूट टू कैंसिल वन हो गया। इसी प्रकार देखिए टू से टू कैंसिल हो गया, रूट थ्री हो गया। इसी प्रकार एक में जीरो से भाग दे देंगे तो अपरिभाषित यानी इनफाइनाइट हो जाएगा। इसी प्रकार काट का tan का जस्ट उल्टा काट होता है। देखिए tan cot theta is equal to होता है वन बाई tan थीटा। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, आपको पता होगा, नहीं पता है तो आप सीख लीजिए। Cot theta is equal to one by tan theta, तो cot theta is equal to क्या हो जाएगा, tan का जस्ट उल्टा। तो देखिए tan हमने ये इतना मान निकाला, zero one by root two one under root three और इनफाइनाइट। तो इसी का, इसी के मान को हम उल्टा करके रख दें, रख देंगे तो क्या हो जाएगा, infinite under root three one one by under root three और जीरो हो गया। बिल्कुल आसानी से आपने केवल एक मान को किसी प्रकार से याद कर लेंगे, बाकी सभी मानों को दिमाग में केवल तुरंत मात्र एक सेकंड में कर लेंगे। बिल्कुल आसानी से, इतना कैलकुलेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं, ये तो हम आपको समझाने के लिए बता रहे हैं। इसी प्रकार से आपको पता होगा cos theta is equal to one by sec theta होता है, यानी sec theta is equal to one by cos theta. तो sec theta is equal to क्या हो जाएगा, sec जीरो अंश का मान क्या हो जाएगा, वन बाई कास जीरो, और कास जीरो का मान एक है, तो यहाँ से sec जीरो अंश का मान एक निकल कर आया। आप बिल्कुल आसानी से sec theta is equal sec zero अंश का मान निकालना है तो वन अपान कास जीरो, और कास जीरो अंश का मान एक है तो वन बाई वन एक ही आएगा। इसी प्रकार हमको निकालना है आ, सेक सेक तीस अंश का मान, सेक तीस अंश का मान निकालेंगे तो इसी संख्या को हम उल्टा कर देंगे, यानी टू बाई रूट थ्री हो गया। आप समझ रहे हैं बिल्कुल आसानी से, क्योंकि sec theta is equal to one by cos theta, हमको सेक थीटा निकालना है तो वन बाई कास थीटा, तो हम वन बटे कास थीटा रख देंगे तो कास थीटा का मान, कास थीटा का मान हम यहाँ तीस अंश को निकालना है तो तीस अंश को हम उल्टा कर देंगे, यानी टू बाई रूट थ्री हो गया यहाँ से। आप समझ रहे हैं मेरी बातों को। देखिए जैसे sec theta is equal to one by cos theta होता है, होता है ना, तो यहाँ से क्या निकल कर आएगा, अगर हम सेक तीस अंश का मान निकालेंगे तो वन बाई कास तीस हो जाएगा, और कास तीस अंश का मान कितना होता है, वन बाई रूट टू। तो यहाँ से क्या निकल कर आएगा, सेक तीस अंश बराबर वन बाई वन बाई इसका मान क्या है, रूट थ्री बाई टू है। तो ये क्या हो जाएगा, उल्टा इसका गुणा यहाँ ये नीचे वैसे लिख दिया जाएगा तो टू बाई रूट थ्री हो गया। बस इसी संख्या को उल्टा करके लिख देंगे, यानी तो ये हो गया। इसी प्रकार इसको लिखेंगे तो अंडर रूट टू हो जाएगा बटे एक, उसका कोई मतलब नहीं, इसको भी कर देंगे तो दो हो जाएगा। इसको उल्टा करेंगे तो कितना हो जाएगा, इसको उल्टा जीरो बाई एक है, इसको उल्टा कर देंगे तो वन बाई जीरो यानी एक में जीरो का भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट। आप बिल्कुल आसानी से इसको भी समझ गए होंगे। इसी प्रकार cosec को cosec को साइन का जस्ट उल्टा जीरो है, cosec को cosec को साइन का जस्ट उल्टा करेंगे या तो चलिए हम यहाँ करके समझा देते हैं। साइन से cosec जीरो अंश का मान क्या हो जाएगा, वन बाई साइन जीरो। देखिए cosec cosec zero is equal to one by sine zero, तो साइन जीरो अंश का मान क्या है, जीरो, तो एक बटे जीरो करेंगे इनफाइनाइट हो जाएगा। इसी प्रकार इस संख्या को पलट देंगे दो हो जाएगा, यहाँ अंडर रूट टू हो गया, इसको अगर हम पलट देंगे क्या हो जाएगा, टू बाई रूट थ्री हो गया, और इसको हम पलट देंगे तो कितना हो जाएगा, एक ही हो जाएगा। आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे, बिल्कुल आसानी से आपको समझ में आ गया होगा। साइन का जस्ट उल्टा क्या होता है, cosec होता है, और कॉस का जस्ट उल्टा क्या होता है, सेक होता है। इस प्रकार आप मानों को बिल्कुल आसानी से केवल आप इसी मान को याद रख लेंगे, बाकी आप बिल्कुल आसानी से मानों को ज्ञात कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको समझ में ज़रूर आया होगा। समझ में आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चलिए मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, भारत माता की जय।